Welcome student, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect math four के पर। दोस्तों आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम बात करेंगे UP police re exam 2024 को लेकर। जी हाँ दोस्तों, किसका ADMIT CARD नहीं आएगा, exam centre कहाँ जाएगा, कौन-कौन से छात्र छात्रा इस एग्जाम देने से वंचित रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इन सभी को डिस्कस करने वाले हैं हम और बहुत ज़्यादा टॉपिक्स में लेकर आया हूँ जिन पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए मेन पॉइंट की बात करेंगे, महिलाओं का exam centre कितनी दूर, जी हाँ दोस्तों, कब आएगा ADMIT CARD, exam centre कहाँ जाएगा, एग्जाम सिटी कितने दिन पहले पता लगेगा, आने जाने का पास फ्री होगा या फिर क्या रहने वाला है, इन सभी टॉपिक्स को हम आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। तो नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बराबर बेल आइकन का निशान मिलेगा उसको प्रेस करना ना भूलें ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देखिए जैसा कि अभी हमने पॉइंट वन की बात करें, क्या महिलाओं का exam centre कितनी दूर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर रहने वाला है कि महिलाओं का exam centre कितनी दूर जाने वाला है। देखिए इससे पहले जो आपका एग्जाम हुआ था UP Police का, इसमें जो था आपको गृह जनपद मिला था, यानी होम डिस्ट्रिक्ट आपको इसमें मिला था। लेकिन अब क्या रहने वाला है, जी हाँ दोस्तों, इस बार महिलाओं को भी होम डिस्ट्रिक्ट नहीं मिलेगा, आपको आपका पड़ोसी डिस्ट्रिक्ट मिल सकता है। ऐसे रामपुर वाले स्टूडेंट गर्ल्स हैं तो उनको मुरादाबाद मिल सकता है, बरेली मिल सकता है, यानी कि आपको आपका पड़ोसी, पड़ोसी जिला मिल सकता है, लेकिन आपको आपका गृह जनपद नहीं मिलेगा। ये बात आप यहाँ क्लियर कर लीजिए, ठीक है। आपको अपना होम डिस्ट-, होम डिस्ट्रिक्ट नहीं मिलेगा। पिछली बार क्या हुआ था, सभी स्टूडेंट यानी गर्ल या बॉयज़ ज़्यादातर लगभग स्टूडेंटों का जो है होम जनपद डिस्ट्रिक्ट दिया गया था, लेकिन इस बार UP Police re exam में ऐसा नहीं होने वाला है। इस बार महिलाओं का exam centre अन्य यानी कि दूसरे ज़िले में जाने वाला है, ठीक है। इस पॉइंट को आप यहाँ क्लियर कर लीजिए। काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे फीमेल कैंडिडेट के कि सर बताइए हमारा exam centre कहाँ जाएगा, तो इतना कंफर्म कर लीजिए कि कहीं भी जाए लेकिन आपके, आपके ज़िले में नहीं रहने वाला है, आपके ज़िले में रहने नहीं रहने वाला है। और मैं ये भी कहूँगा कि आप अपनी निजी सवारी से जाएँ तो बेस्ट रहेगा। 30-40 किलोमीटर आपको लगभग दूसरे ज़िले में जाना पड़ सकता है, तो आपका निजी ज़िला यहाँ नहीं रहने वाला है, ठीक है। इस पॉइंट की बात करेंगे हम। देखिए नेक्स्ट पॉइंट पढ़ा था अभी हमने, क्या सभी का आएगा ADMIT CARD। जी हाँ दोस्तों, कुछ स्टूडेंटों को लगातार डाउट है कि सर हम पिछले बार एग्जाम नहीं दे पाए थे, तो सर क्या हमारा इस बार ADMIT CARD आएगा। जी हाँ दोस्तों, देखिए जिसने एग्जाम दिया है या नहीं दिया है, देखिए ADMIT CARD सभी का जारी होगा। जिसने दो इससे पहले वाले एग्जाम में जो है अपना फॉर्म फिल कराया है, तो सभी का ADMIT CARD यहाँ जारी होगा। देखिए सभी को पता लग गया है कि कितना हाई लेवल का एग्जाम आने वाला है, कैसा एग्जाम रहने वाला है। देखिए जिन स्टूडेंटों ने एग्जाम नहीं दिया था उनके लिए एक बार फिर सुनहरा मौका यह मिलने वाला है कि आप एग्जाम दे सकें। ओके, तो ये बात कंफर्म कर लीजिए कि सभी का ADMIT CARD आएगा जिसने फॉर्म फिल किया था, ठीक है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए नेक्स्ट पॉइंट कवर करेंगे, कब आएगा ADMIT CARD. जी हाँ दोस्तों, काफ़ी डाउट्स हैं आपको कि सर कब आएगा ADMIT CARD. थर्ड पॉइंट की बात करेंगे तो दोस्तों देखिए, जैसा कि पिछली बार क्या हुआ था, करीब 10 दिन पहले आपका ADMIT CARD जारी किया गया था। तो मान लीजिए आपका एग्ज़ाम करीब 23 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर कितने अगस्त से? 23 अगस्त से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है। तो लगभग 8 दिन पहले मान लीजिए 15 अगस्त तक, वाह 15 अगस्त, अरे वाह, 15 अगस्त तक आपका ADMIT CARD जारी होगा। 15 अगस्त पर अपना ADMIT CARD निकालिए और झंडा फहराइए और झंडे गाड़ करके भी आइए, ठीक है। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस में मनाएंगे हम, और हो सकता है इसी दिन आपका ADMIT CARD जारी किया जाएगा। तो देखिए 15 अगस्त के साथ साथ ADMIT CARD के साथ साथ आपको एग्जाम में झंडे गाड़ करके आना है, ओके। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, exam centre कहाँ जाएगा। तो देखिए exam centre की बात करें कहाँ जाएगा, तो स्टूडेंट वो आपको ADMIT CARD से पहले पता लग जाएगा, क्योंकि आपको कैसे कैसे जाना है, कहाँ कितने किस हिसाब से जाना है, उसके अकॉर्डिंग आपको exam centre इस बार पहले ही कंफर्म कर दिया जाएगा कि आपका exam centre वहाँ गया है। उसके एक दो दिन के बाद आपका ADMIT CARD जारी किया जाएगा, ठीक है। ADMIT CARD जारी होने से पहले आपको exam centre कंफर्म कर दिया जाएगा। इसके बाद दिया है एग्जाम सिटी कितने दिन पहले पता लगेगा। तो देखिए मान लीजिए एग्जाम सिटी की बात करें हम, देखिए एग्जाम सिटी की बात करें स्टूडेंट, सॉरी एग्जाम सिटी की बात करें यहाँ पर हम, तो देखिए एग्जाम सिटी मान लीजिए हमारा ADMIT CARD 15 अगस्त को आता है, ठीक है, तो 12 से तेरह, 12 से 13 अगस्त के बीच करीब 2 दिन पहले आपको जो आपका एग्जाम सिटी कंफर्म कर दी जाएगी कि आपका पेपर मेरठ होने वाला है, आपका प्रयागराज होने वाला है, उसी के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर बता दिया जाएगा। अब देखिए सबसे मेन पॉइंट की बात करेंगे क्या बॉयज़ का, बॉयज़ का सेंटर कहाँ जाने वाला है, ठीक है। बॉयज़ की बात करेंगे तो देखिए आपको जो है गृह जनपद में नहीं रहेगा, पड़ोसी वाले जनपद में भी नहीं रहेगा। जी हाँ दोस्तों, मान लीजिए आपका ना ही आपके जनपद में रहने वाला है और ना ही आपके पड़ोसी जनपद में रहने वाला है, हो सकता है आपका दूसरे मंडल में रहने वाला है, ठीक है। सौ करीब 70-80 किलोमीटर या मान लीजिए 100 किलोमीटर आपका सेंटर जाना है। पिछली बार क्या हुआ था, ज़्यादातर जो थे लगभग बॉयज़ और स्टूडेंट या गर्ल्स, फीमेल और मेल दोनों कैंडिडेट्सों का लगभग होम डिस्ट्रिक्ट सेंटर रहा था, लेकिन इस बार ना ही महिलाओं को होम डिस्ट्रिक्ट मिलेगा और ना ही फीमेल कैंडिडेट को मिलने वाला है, ठीक है। महिलाओं का जो मैंने आपको बता दिया कि आपका पड़ोसी डिस्ट्रिक्ट मिल सकता है, लेकिन जो बॉयज़ का है उनको ना गृह जनपद मिलेगा ना पड़ोसी जनपद मिलेगा, उनको जो है उनका मंडल छोड़ के दूसरे मंडल मिल सकता है, ठीक है। जैसा कि मान लीजिए हमारे पास मुरादाबाद मंडल पड़ता है तो मुरादाबाद मंडल नहीं मिलेगा, जितने जिले उसमें पड़ते हैं उसके अकॉर्डिंग दूसरा दूसरा मंडल में आपका सेंटर हो सकता है।
ठीक है। अब देखिए आने जाने का पास क्या रहने वाला है। आने जाने की बात करें तो देखिए आने जाने का पास आपका बिल्कुल फ्री रहने वाला है। आपको तीन ADMIT CARD निकलवा लेने हैं, ADMIT CARD ही आपका बस का टिकट रहेगा, ठीक है। एक ADMIT CARD अपने पास रख लीजिए, एक आपको EXAM CENTRE पर लेकर के जाना है और एक आपको बस वाले को देना है टिकट के रूप में। जैसे आप टिकट लेते हैं तो इस बार टिकट नहीं लेना है आपसे, वो ADMIT CARD लेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। और आपका रिजल्ट भी चेक करेंगे बाद में कितना करके आए हैं आप लोग, ठीक है। तो रिजल्ट भी चेक करेंगे आपका, कभी आप उनको वेस्ट टाइम वेस्ट करो, कहेंगे अरे मेरा तो कुछ नहीं करा इन्होंने, सॉरी अपना कुछ नहीं करा उन्होंने, मेरा ही नुकसान कराया, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम सब दे करके आना, ऐसी कोई बात। तो देखिए जिसकी तैयारी है तो और तैयारी मजबूत करिए अपनी, क्योंकि ऐसा एग्जाम क्वालिफाई नहीं होने वाला, ठीक है। तो देखिए इन पॉइंटों पर मैंने विस्तार से चर्चा कर दी, महिलाओं का EXAM CENTRE कितनी दूर, कब आएगा ADMIT CARD, exam centre कहाँ जाएगा, एग्जाम सिटी कितने दिन पहले लगे पता लगेगा, आने जाने का पास फ्री होगा या क्या होगा, इन सभी टॉपिक्स पर मैंने आज की वीडियो में कवर किया है। अगर इसके बाद भी कोई डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपके सभी डाउट्स क्लियर करे जाएंगे। Perfect Maths4k की पूरी टीम आपके साथ प्रतिबद्धता के साथ खड़ी है। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ मुलाकात करेंगे स्टूडेंट, तो तब तक के लिए thank you for watch, thank you for support, जय हिंद, वंदे मातरम।